असलामों आलेकुम मैं दुलेखा अर्फाद दुलेखास किचिन से तो चलिए आज हम बनाते हैं बढ़िया से पाटियों वाला चिकन स्टार्टर कहिए या शादियों वाला चिकन स्टार्टर कहिए या फिर दावतों वाला चिकन स्टार्टर कहिए बहुत ही मज़ेदार जट पी साधारन याने ओर्डिनरी इंग्रीडियन से एक्स्ट्रा ओर्डिनरी जबराट रेसे भी बनाते हैं आज की चलिए यह है दकरीबन 500 गुराम चिकन बोल्लेस हैं इसके मैंने छोटे पीस करवाये हैं आप चाहे इश्टी खमच नमक दाल दीजिए एक छोटा चाहिका चमच या सवा छोटा चाहिका चमच करनी लाल मिर्च पाॉडर दालीएगा एक टेब्ल स्वन अक्रम पेस्ट अलुँटन चमच का ली मिर्चों का पाउडर एक चुटे चाय का चमच, गरम मसाले का पाउडर दाल दीजिए, थोड़ा सा रेड टंदूरी फूट कलर को थोड़ा से पानी में मैंने दाल दिया और इसे भूल बना कर इसमें डाल दिया है, एक अंडे को फोर्ट कर दाल दीजिए, अब यहां पर मेरे पास मैदा नहीं धा तो मैंने किया किया, तीन टेबल स्पून कॉन फ्लार याने के कॉन स्टाच दाल दिया है, आप चाहें तो अगर आपके पास मैदा हो तो एक टेबल स्पून मैदा दाल दिएगा, और दो टेबल स्पून कॉन स्टाच याने के कॉन फ्लार दाल दीजिएगा, इस सारी चीज अब आदा पॉना घंटा हो चुका है, मैंने फास्ट आज पर चूले को रख दिया था, पतीली के अंदर तेल डालके अच्छा गरम हो गया, तो मीडियम आज कर दीजिए, बिसमिल्लाही रह्मानी रेम, बोल कर हमारे जो चिकिन के पीसे हैं, ये डालते जाए, वेल कोट करे ह हुए डालिएगा, और बहुत जादा क्राउडेर मत कीजिए, जितने समा पाएं उतने डालिएगा, एक दूसरे में चिटके ना बस ये ध्यान रखिएगा, और चूला मीडियम पर करके, इसे तकरीबन 4-5 मिनिट तक हमें पका लेना है, हमें तकरीबन 80-90 पोसंट तक पका अब इसे 1 मिनिट तक फ्राय होने दीजिएगा, पलतिएगा मत, कुछ भी चमश मत लगाईएगा, जब 1 मिनिट हो जाए तो इसे पलट दीजिए, और उलट पलट करते हुए, 4-5 मिनिट तक फ्राय कर लीजिए, जब 4-5 मिनिट हो जाए, तो 80-90 पोसंट तक तो गल जाएं मैं चन्नी के उपर रख देती हूँ, आप चाहें तो टीशू पेपर के उपर बेशाग रख सकते हैं, इसी तरीके से सारो को बैचेस के अंदर फ्राय कर लीजिए, मैंने 2 बैचेस के अंदर सारी चिकन को फ्राय कर लिया है, तकरीबन 80-90 परसंट तक गला लिया है, अब हम चिकन को री-फ्राय करेंगे, तो जब सारी चिकन निकाल लीजिए, फास्ट आज पर चूला चालू कर दीजिए, और अच्छा करम हो जाने दीजिए, अच्छा करम हो जाए तो हमारी चिकन फ्राय करी हुई डाल दीजिए, हम री-फ्राय कर रहे हैं, जी हाँ, क्योंकि एक चन्नी के ओपर साइट पर रख देती हूँ, इसी तरीके से सेकेंड बैच को भी मैं एक मिनिट तक फास्ट आज पर गरम तेल के अंदर फ्राय कर लेती हूँ, क्योंकि यह री फ्राइंग प्रोसेस से क्या होता है, कि हम एक्स्ट्रा क्रिस्पी कर पाएंगे हमारी चिकन को, चलिए यह दूसरा बैच मी मैंने डाल दिया है और यह भी एक्स्ट्रा क्रिस्पी हो गया है, एक मिनिट के बाद मैंने इसी निकाल लिया है, और चूला कर दीजिए बंद और यह आप देख सकते हैं, बढ़िया सी चिकन हमारी रेडी है, अच्छा अगर आप चाहें री फ नहीं कि बाद में नहीं के रिस्पी हो जाते हैं और अदर से, पक जाएगे छे-साथ मिनिट के अंदर तो, आपको री फ्रै करने ज़र नहीं वी मैं फर्स टायम रिफ्रै कर रही हूं नहीं, तो मैं कभी री फ्रै करती हूँ नहीं, इससे थोड़े एक्स्ट्रा क्रिस्प बगार लेते हैं, आप चाहें तो मेरी तरह सेम वही कड़ाई ले लीजिए, मैंने तेल सारा निकाल लिया, और वही तेल में से अब मैं वही कड़ाई के अंदर दो-तीन बड़े चमच तेल के डाल रहे हूं, चुला फास्ट आज पर चालू कर दीजिए, अब ये तेल जब ग चुटे चाय के चमच हो रहे हैं, एक हरी मिर्ची को मैंने लंबा-लंबा काट लिया था, साइडवेश, उसे तकरीबन एक मिनिट तक ये सारी चीजों को फ्राई कीजिए, जब एक मिनिट हो जाए, तो यहां पर दाल दीजिए, एक मेडियम साइज की मोटी-मोटी कटी हु अब हम थोड़े से सॉसस दाल देते हैं, तो यह धाई चोटे चाय के चमच है, चिली सॉस, रेडवाला, आप दो भी दाल सकते हैं, अब ये है दो चोटे चाय के चमच, घ्रीन चिली सॉस, ये है तकरीबन तीन चोटे चाय के चमच, चमाटर सॉस, और ये है एक चोटा चा यहां पर मैं कश्मीरी रेड चिली पाउडर दाल रही हूँ यह आपने नहीं दालना तो आप स्किप कर सकते हैं मैंने वन फोट चोड़ा चाय का चमच भरकर दाला है और इसे चूला मैंने मीडिया माच कर दिया और इसे चला लीजिए और इसे तकरीबन आधे पॉने मिनित पकने दीजिए जब तक उबाल नहीं आ जाता हमारे सॉसस के अंदर मीडिया माच पर पकाईएगा अगर आपको एकदम बाजार जैसा बनाना है तो एक देट टेबल स्पून पानी लीजिए उसके अंदर थोड़ा से तंदूरी रेड फूर्ट किलर दाल कर खोल बना लीज एक चोटा चाय का चमच, कौन फ्लार यानि के कौन स्टाच को तीन चाथ टेबल स्पून जितने पानी के अंदर दाल कर मिक्स कर लीजिए और स्लोरी बना लीजिए और ये घोल आप इसके अंदर दाल दीजिए चले ऐसे और चूला मीडियम पर रख दीजिए और इसमें उ अब इसमें देखिए अब उबाल आ गया है यहां पर मैने चूला मीडियम पर रख दीजिए और इसे बाइगा से टॉस किजिए बार बार चलाते हुए मीडियम आज पर तब तक पकाई जब तक आपको जितनी इस साइड कंसिस्टेंसी चाहिए उतनी रखे आपको थोड़ी बहुत भी रखनी है तो आप एक मिनिट में इसे थोड़ा सा टॉस करके चूले को कर दीजिएगा बंद और पूरी तरीकी से ड्राय करनी है तो देट दो मिनिट के बाद बंद कर दीजिएगा बट मैं एक मिनिट के अगर आपके पास ग्रीन प्रिंग ऑनियंस की पती हो उसे बारी काट कर दाल दीजिए अब आप चाहें तो किसी बाउल में या प्लेट में जिसमें भी सर्फ करना चाहें उसमें सर्फ कर दीजिए तो ये बन गया है हमारा बढ़िया सा मज़ेदार सा पाटियों वाला दावतों वाला का ये चिकन चिली मज़ेदार सा दिखने में क्या बढ़िया लग रहा है ऐसा लग रहा है ना कि बाजार जैसा है इनफाइट घर में आप जब बनाऊगे और ये खाऊगे तो ऐसा लगएगा कि बाजार से बहतर है कहां से आ गया लोग उखलिया जाटते र कर सकते हैं या फिर आप इफतार भेजते हैं किसी के घर पे तो फॉइल के बावल में बना कर भेज़ दीजिए पता भी नहीं चलेगा वह आप बताओंगे तब पता चलेगा कि ये बाजार का नहीं घर का है इतना डिलिश्योस बनता है माशाला इसी तरीके से मैंने बहुत की एक आप शारी चिकन स्टार्टर器 की रसेपी मेरे चैनल पर अप्लोड की है ! ये इंफक्त एक और मैंने बटर गार्लिक चिकन मेरे चैनल पर अपलोड किया वह भी पाटी स्टार है। को ऐसे बना है नहीं जरू आ बेना तो मेरे साथ कर객 सेक्षिन में ज़रू शेर किजि